हेलो प्रेंट्स वेलकम बेक टू टेक्निकल ब्रगू तो दोस्तो यहाँ पर वीवो ने ओपीशली कनफॉर्म कर दिया है कोई इंडियन मार्केट में एक नया समानपॉन लॉंच करने वाला है जो की होगा वीवो स्टार एक्स और दोस्तो वीवो की तरफ से कुछ लिक्स के सार यह पता चल जाता है कि इसके अंदर आपको 5G network का सपोर्ट देखनी को मिल जाएगा और यह एकदम कनफॉर्म कर दिया है वीवो ने और इसके साथ यह आपको 48MP का ट्रपलियर कैमरा इन डिस्प्ले पिंगर पिंट सेंसर एंड क्वालिकम इस्टेगन 855 का प्रोसर किसमें आपको क्या कुछ ने फीचर देखनी को मिल सकते हैं और क्या होगी इसकी इंडियन प्राइज और कब तक आपको यह इंडियन मार्केट में भी देखनी को मिल सकता है तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं तो स्टार्ट करते हैं इसकी डियान से तो इसम पर एमुलेट डिस्प्ले पैनल देखने को मिल जाएगा जो कि OLED स्कीन विर्थ बॉर्टर डॉप पैनल होगा जिसका रेजुलेशन होगा 1080 x 2340 पिक्सल और इसके साथ ही आपको इन डिस्प्ले पिंगर पिंट संसर और बॉर्टर डॉप कैमरा भी देखने को मिल जाएगा और दोस्तो इसके बैक और फ्रन्ट दोनों साड में गोरिला गिलास का प्रोटर्टर बिल जाएगा अब बात कर लेते हैं इसके प्रोसेसर के बारे में तो दोस्तो इसमा आपको Qualicum Snapdragon 855 का प्रोसेसर देखने को मिलेगा जो की Operating System 10.0 पर बेश दोगा यानि कि दोस्तो आप इसमा कोई Gaming या फिर PUBG बगारा खेलते हो या फिर कोई Movie देखते हो तो इसके Color Protection आपको किसी प्रकार का कोई Issue देखने को नहीं मिलेगा अब बात कर लेते हैं इसके बेंटरी के बारे में तो दोस्तो इसमा आपको 5000MH की बेंटरी देखने को मिल जाएगी जो की 33W के Fire Charging को भी सपोर्ट करती है और इसके साथ या आपको एक 33W का Fire Charger भी बोक्स के अंदर मिल जाएगा और इसमा आपको Type-C port, 3.5mm audio jack और IR blaster जैसे फीचर भी मिल जाएगे और बात करते हैं इसके RAM विरेंट के बारे में तो दोस्तो इसमा आपको दो RAM विरेंट में देखने को मिल सकता है 8GB प्लस 256GB और 10GB प्लस 512GB और दोस्तो अब बात कर लेते हैं इसके Cameras के बारे में तो दोस्तो इसमा आपको Triple Rear Camera Setup देखने को मिल जाएगा इसका Min Sensor 48MP होगा जिसमां Samsung का GW Sensor यूज किया गया है 13MP का एक Ultra-Ware Angle Lens होगा और 2MP का Micro Sensor होगा और इसमा आपको 4K Video Recording का Feature भी देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं इसके Front Camera के बारे में तो दोस्तो इसमा आपको 15MP का Selfie Camera देखने को मिल जाएगा जो की Water Drop के अंदर होगा तो दोस्तो इसके Camera के Performance में आपको काफी ज़्यदा Improvement देखने को मिल जाएगा तो चलिए दोस्तो अब बात कर लेते हैं इसकी प्राज और Launch Rate के बारे में तो दोस्तो इसकी प्राज अभी तक Indian Market में Confirm नहीं हुई है लेकिन दोस्तो इसकी आपको मिल सकता है अराउंड 20 यारोपीच की प्राज में तो देखा जातो 20,000 की प्राज में आपको मिल जाता है 48 MPs का AAA Camera, In Display Finger Print Sensor and Qualicum Snapdragon 855 का Processor तो दोस्तो 20,000 की प्राज में ये smartphone आपके लिए कैसा होने वाला है कमेंट बॉक्स में अपनी राज जरूल दीजेगा तो आई हुब दोस्तों की आपको ये वीडियो पसंद आयोगी अगर ये वीडियो पसंद आयो तो लाइक करें दीजे और अगर आप इस चनल पर अभी तक नए हो तो प्लिस इस चनल को सब्सकाइब करके बेल आइकन को इप्रेस कर लिएगा